सुपरस्टार प्रभास के फैंस का इंतजार हुआ खत्म। प्रभास की Salaar the ceasefire release हो चुकी है। प्रभास की इस फिल्म के ट्रेलर को काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था और जो बची कुची कसर रह गई थी वो फिल्म में निकल गई, क्योंकि फिल्म एक बहुत ही शानदार तरीके से उभरी है और लोगों को ये फिल्म पसंद आ रही है। फिल्म का क्रेडिट न सिर्फ प्रभास को जाता है जो सुपरस्टार हैं, और जो किरदार दिया जाता है वो उसके साथ हमेशा जस्टिस करते हैं और वो डायरेक्टर्स एक्टर्स हैं। कई ऐसे एक्टर्स होते हैं जो फिल्म मेकिंग के बीच में आते हैं, लेकिन प्रभास ऐसा बिल्कुल नहीं करते हैं। फिल्म के डायरेक्टर प्रशांत नील को प्रभास ने पूरी तरीके से सरेंडर कर दिया और यही कारण है कि ये कहानी इतनी सुपर तरीके से निखर कर सामने आई है। प्रशांत नील ने पहले केजीएफ और केजीएफ टू के जरिए ऑडियंस को काफ़ी एंटरटेन किया था। उनके फिल्मों में एक्शन होता है, लेकिन साथ में कहानी भी चलती है। अक्सर एक्शन फिल्मों में ये कमी रहती है कि मार-धाड़ा तो बहुत दिखाते हैं, लेकिन इमोशनल कहानी नहीं होती है या कहानी को बिल्डअप नहीं कर पाते हैं। बट प्रशांत ने इस फिल्म में बहुत ही शानदार तरीके से कहानी को बनाया है और कहानी के साथ में जिस तरीके से एक्शन और प्रभास का किरदार जेल होता नजर आता है वो काफ़ी शानदार है। प्रभास और पृथ्वीराज दोनों बहुत शानदार लगे हैं फिल्म में। इसके अलावा श्रुति हसन भी इस फिल्म का हिस्सा है। प्रभास की सालार को इनिशियल जो रिस्पॉन्स मिला है उसके बाद मल्टीप्लेक्स और थिएटर ऑनर्स का जो कुछ भी डिस्प्यूट चल रहा था वो भी क्लियर हो चुका है और थिएटर वाले स्क्रीन्स बढ़ाने के लिए भी तैयार हैं। फिल्म देखकर जहां प्रभास के फैंस का कहना है कि इसे कहते हैं मॉन्स्टर ब्लॉकबस्टर फिल्म, वहीं ट्रेड एक्सपर्ट्स का मानना है कि सलार प्रभास के लिए शानदार कमबैक साबित होती नजर आ रही है। सालार ने प्रभास को एक बार फिर से बॉक्स ऑफिस का बाहुबली बना दिया है। फिल्म का क्रेज इतना जबरदस्त है कि सुबह के टू ओ क्लॉक बजे से इस फिल्म के शोज शुरू कर दिए गए और प्रभास के फैंस सुबह के टू ओ क्लॉक बजे इस फिल्म को देखने के लिए भी पहुंचे। Salaar is definitely for massest और कहा जा रहा है ये फिल्म वन थाउजेंड करोड़ एच तो क्रॉस कर ही देगी। वैसे अगर आपने सलार फिल्म देख ली है तो आपको फिल्म कैसी लगी, हमें अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताएं। बाकी और भी ऐसी ही अपडेट्स पाने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करें।